हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Guruji helpdesk पर। दोस्तों, एक और नई जॉब से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ और आपकी बार जो वैकेंसी निकाली गई है वो निकाली गई है अमृतसर के अंदर, district and session court Amritsar के अंदर ये वैकेंसी निकाली गई है। Clerk की वैकेंसी है दोस्तों, एडोक बेस पर है, ट्वेंटी थ्री पोस्टें हैं। क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, लास्ट डेट क्या रहेगी, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा आदि सारी जानकारी जो हम आपको इस वीडियो के दौरान देने वाला हूं। तो बने रहिएगा मेरे साथ वीडियो के शुरू से अंत तक और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों, इससे मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी ये वीडियो। तो दोस्तों, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के अमृतसर के द्वारा ये वैकेंसी निकाली गई है। जो जो कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल है वो 21/10/2021 यानी कि 21 अक्टूबर शाम पाँच बजे तक इस ऑफिस के अंदर बाई हैंड या फिर बाई पोस्ट जो है अपने आवेदन जो है वो पहुंचा सकते हैं। ट्वेंटी थ्री पोस्टें हैं दोस्तों Clerk की एडोक बेस पर और कैटेगरी वाइज भी यहाँ पर इनको मेंशन किया गया। ट्वेंटी थ्री पोस्टें हैं, जनरल की तेरह है, एस सी मजहबी की एक पोस्ट है, बी सी की एक तीन पोस्टें हैं, P H C visual handicapped के लिए एक वैकेंसी है दोस्तों, E S M general category की तीन वैकेंसी है, E S M S C की एक वैकेंसी है, स्पोर्ट्समैन की एक वैकेंसी है दोस्तों। उसके बाद क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो बीए और बीएससी और इक्विवेलेंट यानी कि ग्रेजुएशन जो है वो कंपलसरी है। Second, candidate should have passed Punjabi language as a subject in matriculation examination और its equivalent standard and having proficiency in operation of computers, यानी कि कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए आपको और टेंथ क्लास के अंदर एज ए पंजाबी सब्जेक्ट जो है वो होना चाहिए आपके पास। Candidate should be between eighteen to thirty seven years, यानी कि अठारह से सैंतीस वर्ष के अगर आपकी उम्र है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और एज रिलैक्सेशन जो है वो एज़ पर गवर्नमेंट रूल्स के, Punjab गवर्नमेंट के रूल्स के अकॉर्डिंग दिया जाएगा। और जो कट ऑफ डेट होती है एज की वो एक दस दो हज़ार इक्कीस रखी गई है दोस्तों। इसमें साफ साफ दिया गया है कि 21 अक्टूबर शाम पाँच बजे तक आवेदन जो है वो स्वीकार किए जाएंगे और 21 अक्टूबर शाम पाँच बजे के बाद अगर आपका कोई भी एप्लीकेशन उनके ऑफिस में रिसीव होता है तो वो बिना किसी कारण जो है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा उसको।
स्वीकार नहीं किया जाएगा। इसके बाद हम देखते हैं कि इसका जो रिटन टेस्ट होगा या फिर क्या होगा या फिर इसके जो रिटन टेस्ट जो होगा वो कब होगा। तो वेन्यू एंड शेड्यूल जो है वो टेस्ट का will be notified notified later, यानी कि बाद में आपको H T T P slash district dot courts dot G O V dot in slash Amritsar इस कोर्ट की वेबसाइट है, ये आपको डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी दे दिया जाएगा। इस कोर्ट की वेबसाइट पर आपको वेन्यू और शेड्यूल जो है वो टेस्ट का वो दे दिया जाएगा। इसलिए कैंडिडेट से रिक्वेस्ट की जाती है कि टाइमली आप विजिट करते रहें कोर्ट की वेबसाइट पर। उसके बाद हम देखते हैं point number six, selection shall be made by conducting written test. तो दोस्तों इसमें खास बात है कि रिटन टेस्ट होगा जनरल नॉलेज और इंग्लिश कंपोजिशन का। No candidate shall be considered for appointment unless he obtain forty percent marks in aggregate in the written examination and having computer proficiency in operation of computers. कि 40% मार्क्स जो आपके रिटन एग्जाम और कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी ऑफिस ऑपरेशन के अंदर होने चाहिए, अदरवाइज आपको डिस्क्वालीफाई माना जाएगा। इसके बाद दोस्तों ये जो पीडीएफ मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया जाएगा कोर्ट की वेबसाइट का, वहाँ से आप ये पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हो। ये एप्लीकेशन का फॉर्मेट रहेगा, नेम लिखेंगे यहाँ पर आप कैपिटल लेटर्स के अंदर, उसके बाद father name, date of birth, category आपकी कौन सी है, कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, उसके बाद nationality Indian, permanent address, correspondence address, उसके बाद contact number, email address, whether past matriculation examination with Punjabi as one of the subject, इसमें यस आएगा दोस्तों। और अगर आपका यहाँ पर नो है तो आप डिस्क्वालीफाई हो, आप अप्लाई ना करें, बेहतर रहेगा, क्योंकि इन्होंने मांगा हुआ है कि टेंथ क्लास के अंदर पंजाबी का सब्जेक्ट ज़रूरी होना चाहिए। यहाँ पर अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर एक्सपीरियंस लिखेंगे और साथ में फ़ोटोकॉपी भी अटैच करनी पड़ेगी आपको। मिडल यहाँ पे क्वालिफिकेशन से मिडल से स्टार्ट करेंगे, बोर्ड यूनिवर्सिटी कौन सी से पास की है, year of passing, secured marks, total marks, percentage, उसके बाद टेंथ क्लास, उसके बाद सीनियर सेकेंडरी, उसके बाद ग्रेजुएशन, उसके बाद पीजी अगर आपके पास है तो, उसके बाद अगर कोई और डिग्री या डिप्लोमा है तो आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। उसके बाद यहाँ पर डिक्लेरेशन की दी गई है कि मेरे द्वारा जो भी जानकारी जो है वो ऊपर दी गई है वो सत्य है। उसके बाद प्लेस, डेट और सिग्नेचर ऑफ अप्लीकेंट, यहाँ पर आपके साइन होंगे। List of document to be attached, कौन कौन सी लगानी है, proof of date of birth, certificate of matriculation, all the educational certificate, caste certificate अगर आपके पास है तो, उसके बाद एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, आधार कार्ड और टू आइडेंटिकल फोटोग्राफ्स। तो ये थी जानकारी दोस्तों एक और नई जॉब से रिलेटेड।
अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो अप्लाई ज़रूर करें। ट्वेंटी थ्री पोस्टें हैं दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा पोस्टें हैं और काफ़ी बढ़िया पोस्टें हैं। तो सभी कैंडिडेट्स को एडवांस में शुभकामनाएं। Thank you, जय हिंद।